यहां के वोनी में रंग धानी पगड़ी पड़ी है उनी नी जादर साने हेलो फ्रेंज तो मेरा नाम है शिवाय और आप देख रहे हैं दा परफेक्ट आर्जी वीडियो चैनल जिसमें फोटो एटिंग वीडियो एटिंग और डिजाइनिंग से रिलेटेड कॉंटेंट हम बनाते रहते हैं तो हम आज इस वीडियो में आप लोग को बताने वाले हैं और आप अशिकलेट एलाइट मोसन में और इफेक्ट के बारे में उसको कैसे यूज करते हैं तो एलाइट मोसन को ओपन कर लेते हैं और यहां पर प्लस के आइकन पर क्लिक करते हैं और इस क्रीन रेशियो दो नमबर वाला रखना है नोशोला का और रेजलियोशन जो है 720 प और फ्रेम रेट जो है 30 APS और बैग्राउंड जो है ब्लैक और यहां पर क्रेट प्रोजेक्ट पर जैसे ही क्लिक करते हैं कुछ हमारे सामने इस तरह का पेज ओपन होता है तो अब हमको क्या करना है अब प्लस के आइकन पर क्लिक करना है और यहां पर मीडिया में गए अब अब यहां से हम एक इमेज को पिकप कर लेते हैं अब इसको थोड़ा इसका साइज जो है इसको जूम कर लेते हैं तो थोड़ा इसको जूम कर लेते हैं अब सितना ठीक है अब यहां पर इफेक्ट में जाएंगे एड़ इफेक्ट और यहाँ पर move transform में option दिया है चार्ड नमबर पर oscillate का जैसे इस पर click करेंगे तो हमारे सामने एक नया page open होगा अब इसमें हमको standard setting रखना है तो standard setting रखना है अब इसमें हमको क्या क्या setting करना पड़ेगा तो सबसे पहले इंगल में देख लेते हैं इंगल 50 कर लेते हैं और frequency जो है frequency कर लेते हैं 30 यहाँ पर 30 कर लेते हैं frequency को और magnitude को जो है 100 कर देते हैं 100 अब यह कुछ इस तरह का वीडियो है पर यह छोटा सायद 2 सेकेंड का तो इसकी हमको लेंथ बढ़ाना है तो इसी फोटो पर क्लिक करते हैं और यहाँ पर टाइमर वाला option दिया हुआ है इस पर हमको लगभग करना है 20 सेकेंड का तो इसको थोड़ा इधर की ओर ड्रेक करते हैं और यहाँ पर जब 0.10 X आएगा तो 20 सेकेंड का लगभग हो जाएगा तो यहाँ पर 0.10 X हो चुका है तो यह लगभग 20 सेकेंड का वीडियो हो चुका है और यहाँ पर हमारा कुछ इस तरह का वीडियो बन चुका है अब इसमें हमको अगर song एड़ करना है कोई तो मीडिया में गए और यहां से एक song को pick up कर लेते हैं अब यह video वाला song है पर इसको हमको नीचे लाना है तो यहां पर किनारे side में देखो तीन तीन line मनी हुई है हर photo के उपर या video के उपर तो इसको थोड़ी दे दबाय रखते हैं और नीचे की तरह drag कर लेते हैं अब देख लेते हैं कि यहां पर थोड़ा space कम है photo का जो नीचे music के बराबर नहीं है तो उपर वाली layer पर जैसे एक लिक करते हैं तो यहां पर timing वाला option दिया हुआ है अब हमको यह वाले option पर जैसे क्लिक करेंगे यह बराबर layer हो जाएगी इसको हम export कर लेते हैं इसको होने में थोड़ा time लगेगा तब तक वीडियो को लाइक कर दें कमेंट कर दें शेयर कर दें और साथे साथ सब्सक्राइब करना ना भूलें और पास में पेल आइकन को इसको प्रेस कर दें ताकि हमारे यूटूब चैनल की सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक आसानी से पहल सके अगर वीडियो से रिलेटेड कोई भी प्राब्लम आ रहे तो हमको कमेंट करें उसका रिपलाई जरूर देंगी कि यहां पर हमारा वीडियो एक्सपार्ट हो रहा है थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा कि अब अब जात करना है । झाल झाल झाल